Welcome back friends, ये हमारी video number 42 class 12 computer science with Python series के लिए, और हम डिस्कस कर रहे थे चैप्टर नंबर 7 Computer Networks को। और इस चैप्टर की प्रीवियस वीडियोस में कुछ टर्म्स या टॉपिक्स हमने डिस्कस किए थे इस चैप्टर के लिए, और इस वीडियो के अंदर भी कुछ और टर्म्स हम डिस्कस करेंगे। और मेनली इस वीडियो के अंदर हम मोबाइल टेक्नोलॉजीज़ के बारे में बात करेंगे, यानी कि मोबाइल से रिलेटेड जो टर्म्स हैं या टेक्नोलॉजीज़ हैं उनको हमने डिस्कस करना है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे GSM को, जिसका फुल फॉर्म है global system for mobile communication. अब देखिए, काफ़ी बार आपने सुना होगा GSM and CDMA दोनों ही आपके मोबाइल कम्युनिकेशन में हेल्प करते हैं। और यहाँ पे मेन जो इन दोनों में डिफरेंस है वो आपका सिक्योरिटी का है एंड कितनी परसेंटेज पॉपुलेशन इनको यूज़ करती है इसका है। अब यहाँ पे CDMA जो है ये आपका ज़्यादा सिक्योर है, लेकिन GSM में उतनी सिक्योरिटी नहीं होती। और अगर परसेंटेज की बात करें तो वर्ल्ड की जो 75% पॉपुलेशन है वो मेनली आपका GSM को यूज़ करती है एंड जो आपकी 25% पॉपुलेशन है वो आपका CDMA को यूज़ करती है। अब देखिए GSM जो है इसमें सिंपली आपका इसको आपका जो इन्वेंट किया था या जो इसकी स्टार्टिंग हुई थी ये आपका यूरोप के अंदर हुई थी, और मेनली आपका जो यूरोपियन टेलीकम्युनिकेशन स्टैंडर्ड इंस्टीट्यूट है वहाँ पे इसकी शुरुआत हुई थी। इसमें सिंपली आपका एक सिम यूज़ होती है और यहाँ पे आप किसी भी दूसरे कंपनी की सिम हो, फ़ोन आपका किसी दूसरी कंपनी का, सिंपली इस तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं, यानी कि कोई भी सिम एंड कोई भी फ़ोन आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। लेकिन जो आपका CDMA है ये आपका ज़्यादा सिक्योर होता है एंड इसमें मेनली जिस कंपनी का आपका फ़ोन है उसी कंपनी की आपकी मेनली सिम भी होती है। और पहले तो फ़िलहाल आपका CDMA में जो आपकी सिम स्लॉट है वो भी नहीं होते थे, इनबिल्ट आपका होता था, लेकिन आजकल सिंपली आप सिम भी उसमें चेंज कर सकते हैं, लेकिन पहले ऐसा नहीं होता था। जो आपका CDMA है ये ज़्यादा सिक्योर है, यानी कि इसमें सिक्योरिटी ज़्यादा है, और ये मेनली आपका मिलिट्री पर्पजेज़ के लिए, आर्मी पर्पजेज़ के लिए यूज़ होता था, क्योंकि ये मोर सिक्योर है और मेनली इन्हीं के लिए इसको बनाया गया था। मेनली वर्ल्ड वॉर 2 जो है वहाँ पर इसको यूज़ किया गया था। तो एक बार इसकी डेफिनेशन भी हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। Global system for mobile communication, simply इसका फुल फॉर्म है। It is a world standard of digital cellular communication, यानी कि एक वर्ल्ड स्टैंडर्ड है। अगर आप विदेशों में जाते हैं, कहीं और आप जाते हैं और वहाँ पे अगर GSM का स्टैंडर्ड है तो सिंपली आप एक सिम वहाँ पे लेके सिंपली अपने फ़ोन में इंसर्ट करके उसको वहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो सिंपल सा है। और it was established in mid 1990s में इसको सिंपली स्टार्ट किया गया था। It uses SIM, यानी कि सब्सक्राइबर्स आइडेंटिटी मॉड्यूल, जो कि सिंपली आपका सिम कार्ड होता है, ये कनेक्टिविटी के लिए यूज़ करता है। और दूसरा हमारा जो CDMA है, code division multiple access, simply ये मिलिट्री टेक्नोलॉजी है और पहला इसको यूज़ किया गया था वर्ल्ड वॉर 2 के दौरान। It is a military technology first use during World War 2। World War 2 यानी कि 1940s के टाइम पे इसको यूज़ किया गया था। It uses mobile phone and SIM of same company, यानी कि यहाँ पे मोबाइल फ़ोन और सिम जो है वो सेम कंपनी के आपके होते हैं। And it is faster and more secure than GSM, यानी कि ये ज़्यादा आपका तेज भी है और ज़्यादा सिक्योर भी है आपका यहाँ पे GSM के मुकाबले। अब देखिए जितने भी यहाँ पे हम टर्म्स पढ़ रहे हैं जो आपके जिसके यहाँ पे फुल फॉर्म होते हैं, मेनली एग्जाम के अंदर इनके फुल फॉर्म ही पूछे जाते हैं। GPRS का वहाँ पे पूछ लेंगे या सिंपली GSM का, CDMA का, इनके मेनली फुल फॉर्म्स ही आते हैं, या 1.5 मार्क्स के या हाफ मार्क्स या 1 मार्क्स में सिंपली इनकी डेफिनेशन पूछते हैं, या खाली इनको थोड़ा सा वहाँ पे शॉर्ट में समझाना होता है।
इसी तरीके से नेक्स्ट हमारा है WLL यानी कि वायरलेस लोकल लूप। अब ये मेन जो है ये आपका बनाया गया है ताकि हम वायरलेसली जब कम्युनिकेट करते हैं तो हमारी जो वहाँ पे जितने फीचर हमको वायर्ड के साथ मिलते हैं, यानी कि वायर्ड केबल टेलीफोन लाइंस के साथ मिलते हैं, उतने ही फीचर उतनी ही वॉइस क्वालिटी हमारी यहाँ पे वायरलेस में भी मिले। तो सिंपली यहाँ पे रेडियो सिग्नल्स को हम यूज़ करते हैं कम्युनिकेशन के लिए, यानी कि इसका हम यूज़ करते हैं उतनी अच्छी टेक्नोलॉजी लेने के लिए जितनी अच्छी हमको वायर्ड के साथ मिलती है। तो सिंपल सा है wireless local loop, it is design to provide voice quality as good as wired phone, यानी कि वायर्ड फोन में जितनी अच्छी हमको क्वालिटी मिलती है उतनी हमको वायरलेस में भी मिले। तो इसी चीज़ के लिए हम WLL को यूज़ करते हैं। It uses radio signal as a substitute for other connecting media, यानी कि यहाँ पे सिंपली हम रेडियो सिग्नल्स को यूज़ करते हैं कनेक्शन के लिए। देखिए मैक्सिमम जितने भी आपके वायरलेस होते हैं वहाँ पे आपका रेडियो सिग्नल्स को ही यूज़ किया जाता है या सिंपली माइक्रोवेव्स को यूज़ किया जाता है। इसी तरीके से नेक्स्ट हमारा है GPRS यानी कि जनरल पैकेट रेडियो सर्विस। अब ये सिंपली हमारा यूज़ होता है इंटरनेट से कनेक्ट होने के लिए, यानी कि मोबाइल फ़ोन से अगर इंटरनेट को हमने कनेक्ट करना है तो आपको पता है इंटरनेट जो आपका डेटा फ्लो करता है मेनली पैकेट्स के फॉर्म में करता है। तो ये कनेक्टिविटी पॉसिबल हो सेल फोन्स के साथ मेनली आपका 2G and 3G के अंदर, तो वहाँ पे हमको GPRS setting को इंस्टॉल करना पड़ता है। आपने देखा होगा जब भी आप इंटरनेट यूज़ करते हैं फर्स्ट टाइम अपने सेल फोन में, और अगर आपका फ़ोन जो है 2G या 3G आप यूज़ करते हैं तो सिंपली आपको वहाँ पर इंस्टॉल करनी पड़ती है जो GPRS setting आती है आपकी, जो आपका ISP है या इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर है उनकी तरफ से। तो सिंपल है General Packet Radio Service, it is a technology for radio transmission of small packets of data between mobile devices and internet। यानी कि मोबाइल से इंटरनेट में अगर आपको पैकेट्स के फॉर्म में डेटा को ट्रांसफ़र करना है तो सिंपली आपको इनको इंस्टॉल करना पड़ता है, जो कि आपकी GPRS setting होती है। It is used in 2G and 3G communication system। इसको mainly 2G and 3G communication system पे हम यूज़ करते हैं। नेक्स्ट हमारा आता है मोबाइल प्रोसेसर। सब देखिए मोबाइल प्रोसेसर आपने क्लास 11th के अंदर भी इसको हमने डिस्कस किया था, पूरा का पूरा आपका टॉपिक वहाँ पे था। ये सिस्टम मोबाइल प्रोसेसर आपका सिंपली क्या होता है या प्रोसेसर क्या होता है, प्रोसेसर ही आपका मेन, इसको CPU भी हम बोलते हैं, यानी कि सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट भी ये होती है। अब मोबाइल प्रोसेसर में क्या होता है, इसमें आपका SoC लगता है, यानी कि सिस्टम ऑन अ चिप यहाँ पे यूज होता है, यानी कि पूरा का पूरा जो सिस्टम है उसको हमने इतना मिनिमाइज कर दिया, इसका उतना इतना छोटा इसको कर दिया कि एक चिप के अंदर ही आपकी पूरी की पूरी टेक्नोलॉजी या CPU हमारा आ जाता है। तो इसी के अंदर हमारे जितने भी यहाँ पे इसके अंदर सब प्रोसेसर्स भी होते हैं, जैसे सिंपली आपका यहाँ पे CPU है, यानी कि कम्युनिकेशन प्रोसेसिंग यूनिट ये आपका होता है। एक तो CPU central processing unit है, उसके इसके अंदर सब पार्ट भी होते हैं जिसको हम CPU यानी कि कम्युनिकेशन प्रोसेसिंग यूनिट हो गया। APU यहाँ पे होता है यानी कि एप्लीकेशन प्रोसेसिंग यूनिट। फ़ोन में जितने भी यहाँ पे एप्लीकेशंस होते हैं उनको आप किस तरीके से प्रोसेस करेंगे, वो किस तरीके से बिहेव करेंगे, तो उसके लिए एप्लीकेशन प्रोसेस यूनिट होता है। और आजकल तो सिंपली आपके जो फ़ोन्स हैं उसमें ग्राफिक्स भी आपका होता है, क्योंकि आजकल जो नए गेम्स हैं या कोई भी आपकी ऐप्स है वो हाई रेजोल्यूशन पर वहाँ पर चलते हैं, तो ग्राफिक्स कंट्रोलिंग के लिए भी यहाँ पे GPU होता है या ग्राफिकल या ग्राफिक्स प्रोसेसिंग यूनिट होता है। इसके अलावा पावर मैनेजमेंट है या डिस्प्ले है। पावर मैनेजमेंट में हर चीज़ आपकी आती है, जैसे बैटरी मैनेजमेंट है या सिंपली आपका और उसमें कोई मैनेजमेंट है पावर से रिलेटेड, पावर सप्लाई आपको कौन कौन से पार्ट्स में सेलफोन में देनी है, तो पावर मैनेजमेंट का काम है। ऐसी डिस्प्ले यूनिट है कि आपका किस तरीके से डिस्प्ले आपका होगा, कैमरा किस तरीके से बिहेव करेगा, यानी कि डिस्प्ले का जितना भी काम है वो डिस्प्ले यूनिट का होता है। और सभी यूनिट को जैसे आपका मेन कंप्यूटर में होता है इनपुट यूनिट, आउटपुट यूनिट या स्टोरेज मेमोरी यूनिट जितना भी है उस सबको आपका सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट कंट्रोल करता है। तो यहाँ पे भी आपका सेम है, मेन तो आपके सब प्रोसेसर्स हैं एंड बाकी जो आपके यूनिट्स हैं उनको CPU यहाँ पे कंट्रोल करता है। जैसे आपका स्टोरेज यूनिट यहाँ पे है, यानी कि मेमोरी जो आपका है इंटरनल हो, एक्सटर्नल हो या सिंपली रैम हो या रोम हो, तो ये सभी आपका एक सिंगल चिप ही आपका फिलहाल कंट्रोल कर रही है, जिसको हम system on a chip technology से जानते हैं या सिंपली इस प्रिंसिपल को ये यूज़ करती है। तो simply it is a brain of mobile system, ये ब्रेन है या CPU इसको हम बोल सकते हैं। Simply it controls the entire function of a mobile system, ये मोबाइल सिस्टम के इंटायर जो उसकी फंक्शनिंग है, कंट्रोलिंग है, उसको ये देखता है। It works on the principle of SoC, यानी कि सिस्टम ऑन अ चिप को ये यहाँ पे लगाता है। हमने क्लास 11th में भी फिलहाल इसको डिस्कस किया था, आपको शायद याद हो, यानी कि एक ही चिप के अंदर पूरा का पूरा जो सिस्टम है वो हमने यहाँ पे यूज़ किया है, इसको काफ़ी छोटा हमने किया है। It has sub processors like CPU जो कि कम्युनिकेशन प्रोसेसिंग यूनिट होता है, APU application processing unit, GPU graphical processing unit, और इसके अलावा मोबाइल मैनेजमेंट सॉरी पावर मैनेजमेंट हो, डिस्प्ले यूनिट हो, स्टोरेज यूनिट हो, या आपका रेडियो सिग्नल्स के जैसे हम वहाँ पे करते हैं तो उसमें RF transceiver होता है, यानी कि जिससे हम आपका रेडियो में आपके दो पार्ट होते हैं, एक तो सेंडर होता है, रिसीवर भी होता है, ट्रांसमीटर एंड रिसीवर। लेकिन RF जो होता है रेडियो ट्रांसीवर, ये आपका दोनों ही करता है, यानी कि एक ही टाइम पे सेंड भी करता है, रिसीव भी करता है। तो ये सारा काम आपका एक सिंगल चिप कंट्रोल करती है, आपका मोबाइल प्रोसेसर या सिंपली मोबाइल का जो CPU होता है। तो कुछ ही हमारी टर्म्स हैं, इसके अलावा हम जनरेशन सब डिस्कस करेंगे। उससे पहले आप स्क्रीनशॉट इसका ले सकते हैं सिंपली नोट्स के लिए। तो I hope आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। तो हम डिस्कस करते हैं मोबाइल जनरेशन्स को, यानी कि फर्स्ट जनरेशन 1G, 2G, 3G जो आपने सुना है, तो इनको हम डिस्कस करते हैं वायरलेस टेलीकम्युनिकेशन टेक्नोलॉजीज़ को।
तो अब हम डिस्कस करते हैं।
तो यहाँ पे सबसे पहले हमारा आता है 1G यानी कि फर्स्ट जनरेशन। देखिए G का मतलब सिंपली यहाँ पे जनरेशन होता है, 1G, 2G, 3G जितने भी हमारे हैं। तो 1G के अंदर सिंपली आपका ये पहला आपका वायरलेस टेक्नोलॉजी है और ये आपका 1980s के अंदर आई थी। और यहाँ पे सिंपली केवल हम वॉइस कॉलिंग करते थे, यानी कि वायरलेसली केवल कॉलिंग पर्पज़ के लिए ये हमारा यूज़ होती थी। और ट्रांसमिशन के लिए या कम्युनिकेशन के लिए सिंपली यहाँ पे रेडियो टावर्स या रेडियो सिग्नल्स हम यूज़ करते थे। तो सिंपल सा है, it is the first generation of wireless telephone technology. It was introduced in 1980s। 1980s के अंदर इसको इंट्रोड्यूस किया गया था। It had only voice facility available, it uses radio towers for transmission, यानी कि केवल कॉलिंग फैसिलिटी 1G के अंदर थी। Then हमारा सेकंड जो जनरेशन है यानी कि 2G second generation, इसकी शुरुआत आपका फिनलैंड के अंदर हुई थी 1991 में। अब देखिए कोई भी आपके आगे की जनरेशन है आपका वायरलेस टेलीकम्युनिकेशन के अंदर, तो वहाँ पे उसकी जो पिछली जनरेशन है उसके तो सारे फीचर्स होते ही हैं, साथ में उसमें नए फीचर्स एडअप होते हैं। तो 2G के अंदर भी फर्स्ट जनरेशन यानी कि कॉलिंग फैसिलिटी तो होती थी, साथ में आपके जो टेक्स्ट मैसेजेस हैं या जो डेटा प्लान्स हैं या इंटरनेट है वो भी इसमें इंट्रोड्यूस हुआ था। तो सिंपल सा है, it is the second generation of wireless technology. It was launched in Finland in 1991। It adds data services and SMS text messages with first generation, यानी कि सिंपली वॉइस के साथ साथ यहाँ पे टेक्स्ट एंड डेटा सर्विसेज भी हमारे पास थी, यानी कि इंटरनेट भी आपका इंट्रोड्यूस हो गया था। Then आपका आता है 3G यानी कि थर्ड जनरेशन, और इसको सिंपली आपका ट्राई बैंड भी कहा जाता है। मिनिमम स्पीड इसकी 200 kbps की होती थी, और यहाँ पे आपका इंटरनेट जो था इसकी स्पीड थोड़ा सा बढ़ गई थी, यानी कि आपका 2G तो था लेकिन वहाँ से आपका थोड़ा सा स्पीड जो है 10 टाइम्स आपका जो है वो ज़्यादा यहाँ पे थी 3G के अंदर। तो यहाँ पे आपका जो फ़ोन के अंदर हम हाई स्पीड इंटरनेट यूज़ करते थे या काफ़ी ज़्यादा डेटा हमको यहाँ पे मिलता था, यानी कि लो कॉस्ट भी आपकी होती है, जैसे जैसे जनरेशन बढ़ती है तो कॉस्ट भी आपकी कम होती रहती है। तो 3G में आपका इंटरनेट की जो स्पीड थी यानी कि पूरा का पूरा इंटरनेट यहाँ पे स्टार्ट हो गया था, हाई स्पीड इंटरनेट हमको यहाँ पे मिलने लग गया था। तो ये भी सिंपल सा है। It is also called tri band 3G भी इसे कहा जाता है। It provides data transfer rate of at least 200 kbps। It adds high speed internet, voice call, sorry video calls यहाँ पे स्टार्ट हो गए थे, आपको ऑलरेडी पता है, and mobile TV with second generation, यानी कि सेकंड जनरेशन के सारे फीचर्स प्लस हमारे यहाँ पे हाई स्पीड इंटरनेट ऐड हुआ था। Then आपका आता है 4G जो कि करेंटली हम लोग ज़्यादा यूज़ करते हैं। तो it is all about faster internet speed. ये सब आपका इसमें जितना भी काम होता है वो फास्टर इंटरनेट स्पीड के बेस पे, यानी कि इंटरनेट यहाँ पे अब मेन होता है। It adds, तो यहाँ पे simply sorry, it adds all feature of 3G with high speed internet, यानी कि 3G के जितने भी फीचर है वो तो इसमें है ही, साथ ही इसमें हाई स्पीड इंटरनेट आ जाता है, यानी कि आपका 10 टाइम्स जो फास्टर इंटरनेट है वो आपका 3G से था। It has 10 time faster than 3G network. 3G network से ये फास्टर है और इसमें सभी फीचर्स हैं जो आपके 3G तक थे, यानी कि वॉइस कॉलिंग भी है, टेक्स्ट मैसेजेस भी हैं और आपका सिंपली यहाँ पे इंटरनेट भी है। और यहाँ पे इसको इंटीग्रेट आप लोगों ने देखा है आजकल इंटीग्रेट हो गया है, यानी कि केवल इंटरनेट के ही हमारे आजकल सर्विसेज ज़्यादा होते हैं, बाकी हमको और यहाँ पे सबका सब हमने एक ही कर दिया, यानी कि रिचार्ज अगर हम इंटरनेट के लिए करते हैं तो इसकी पीछे की जो जनरेशन है यानी कि कॉलिंग और मैसेज तो ऑटोमेटिकली हमें फ्री मिलते हैं। तो मेन अभी जो चार्जेज हमारे चलते हैं वो इंटरनेट के ही चलते हैं। तो आपको जो 4G है ये केवल इंटरनेट का ही है, इसमें वीडियो कॉलिंग से लेकर ऑनलाइन 3D gaming हम करते हैं, ऑनलाइन गेम हम खेलते हैं, यानी कि रियल टाइम पे जितना भी काम होता है इंटरनेट पे वो सारा का सारा फिलहाल हम 4G पे यहाँ पे देख रहे हैं। अब नेक्स्ट जो आने वाला है वो आपका 5G यानी कि फिफ्थ जनरेशन। तो ये भी क्या होगा कैसा होगा ज़्यादा इसमें अभी नहीं है, लेकिन ये 10 to 100 times आपका फास्टर हो सकता है 4G से।
यानी कि 4G की जो स्पीड है इससे 10 to 100 times faster इसकी स्पीड होने वाली है। और यहाँ पे देखिए जितने भी फीचर्स हैं 4G तक के ये तो काफ़ी होंगे और इसकी कॉस्ट जो है वो काफ़ी कम हो जाएगी, यानी कि और भी कम कॉस्ट पे हमको यहाँ पे ज़्यादा इंटरनेट स्पीड मिलने वाली है। और ये आपका क्रिटिकल जो हमारे वर्क होते हैं उन पे काम आएगा, मेनली ऑटोमेशन पे, जैसे आपका सेल्फ ड्राइविंग कार्स हैं या होम अप्लाइंसेज आपके हैं जो कि ऑटोमेशन पे काम करेंगे। और ये आपका तभी पॉसिबल है जब हाई स्पीड इंटरनेट हमारे पास हो और बिना किसी ब्रेकडाउन के हो। तो ये सब तब अवेलेबल हो पाएगा जब 5G यहाँ पे आएगा और इस पर ऑलरेडी काम चल रहा है। तो देखिए कब तक ये हमारे कंट्री के अंदर ये कब तक आता है, लेकिन इसमें मेन जो आपका होने वाला है वो आपका इंटरनेट स्पीड के ऊपर है और वो भी आपका विदाउट एनी ब्रेकडाउन, यानी कि बिना ब्रेक के। तभी आपका जो ऑटोमेशन है या सेल्फ ड्राइविंग कार्स हैं या सेल्फ रनिंग अप्लाइंसेज हैं वो आपके यहाँ पे चलने वाले हैं। तो इसी के साथ हमारा ये टॉपिक भी पूरा होता है और ये वीडियो भी पूरी होती है। तो आप स्क्रीनशॉट इसका ले सकते हैं नोट्स के लिए। तो I hope आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। तो इसी के साथ हमारा ये टॉपिक भी पूरा होता है और ये वीडियो भी खत्म होती है, वीडियो नंबर 42। तो मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, वीडियो नंबर 43।